1988 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित अशोक कुमार का जन्म 13 अक्टूबर 1911 को बंगाल प्रेसिडेंसी के तहत आने वाले भागलपुर में कुंजलाल गांगुली के घर हुआ था। निर्माता, चित्रकार और गायक होने के साथ इन्हें हिंदी सिनेमा के पहले सुपरस्टार का दर्जा भी प्राप्त था। इनकी पत्नी का नाम शोभा देवी था, जिनसे 1935 में इनकी शादी हुई। इनके प्रीति गांगुली समेत चार बच्चे थे। बंगाली हिंदू ब्राह्मण परिवार में जन्मे अशोक कुमार के पिता एक वकील थे। अशोक कुमार की माँ गौरा देवी एक हाउसवाइफ थीं। कुमुदलाल गांगुली यानी अशोक कुमार के छोटे भाइयों के नाम कल्याण यानी अनूप कुमार और आभास यानी किशोर कुमार थे। किशोर कुमार बाद में महान पार्श्व गायक बने। अशोक कुमार के बेटे का नाम अरूप गांगुली और बेटियों के नाम भारती, रूपा और प्रीति थे। रूपा गांगुली जो एक पूर्व अभिनेत्री रही हैं, इनका विवाह प्रसिद्ध अभिनेता और कॉमेडियन देवेन वर्मा से हुआ था। अशोक कुमार के फिल्मी सफ़र की शुरुआत 1936 में देविका रानी के साथ फ़िल्म जीवन नैया से हुई थी। अछूत कन्या की सफलता के बाद उन्नीस सौ उनतालीस में इनकी कंगन 1940 में बंधन और 1941 में झूला नामक फ़िल्में आईं, जो सिल्वर जुबली हिट रही। 1943 में इनकी किस्मत फ़िल्म आई। यह 10 मिलियन का शुद्ध कारोबार करने वाली पहली भारतीय फ़िल्म थी, जो बॉक्स ऑफ़िस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर कही गई। कहते हैं, यह कलकत्ता के रॉक्सी थिएटर में एक सौ चौरासी सप्ताह तक चली, जिसका रिकॉर्ड आज तक नहीं टूटा है। इसके साथ ही अशोक कुमार भारतीय सिने जगत के पहले सुपरस्टार बन गए। इनकी लोकप्रियता इतनी थी कि जहाँ यह जाते, पब्लिक इन्हें देखने को जुट जाती, ट्रैफ़िक जाम हो जाता और पुलिस को लाठियाँ तक चलाकर हुजूम को तितर बितर करना पड़ता। इसके बाद 1944 से 1948 तक का दौर असफलता का रहा, लेकिन उन्नीस सौ उनचास में महल फ़िल्म से अशोक कुमार फिर से स्टारडम की ओर लौट आए। 1950 के दशक की शुरुआत में जब दिलीप कुमार, देवानंद और राज कपूर का समय चला, उसी दौरान रमेश सहगल की फ़िल्म समाधि की, जो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बड़ी हिट फ़िल्म साबित हुई। फिर संग्राम में एंटी हीरो की भूमिका की, जो हिट रही। इसके बाद अफसाना, दीदार, बेवफा, परिणीता, एक ही रास्ता, भाई भाई, सभी फ़िल्में सफल रहीं। उन्नीस सौ अट्ठावन में अपने दोनों छोटे भाइयों के साथ चलती का नाम गाड़ी और फिर हावड़ा ब्रिज में मधुबाला के साथ अभिनय किया। यह भी ज़बरदस्त हिट रही।
1960 के दशक के बाद अशोक कुमार सभी प्रकार की चरित्र भूमिकाओं में नज़र आने लगे। चरित्र भूमिकाओं की शुरुआत 1960 में कानून फ़िल्म से हुई। अशोक कुमार का 90 वर्ष की आयु में 10 दिसंबर 2001 को मुंबई के चेंबूर स्थित इनके आवास पर हृदय गति रुकने से निधन हो गया। फ़िल्म जगत में प्राकृतिक अभिनय का योगदान देने वाले अशोक कुमार को महानतम अभिनेताओं की श्रेणी में गिना जाता है। इनका सिनेमा जगत में योगदान अतुलनीय है, जिसे कभी नहीं भुलाया जा सकता।